Speaker, sir, I rise to present the budget for the year two thousand nineteen twenty.
नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। कल बजट प्रस्तुत किया गया, गांव गरीब किसान की बात की गई, लेकिन बजट पूरे बजट भाषण में ऐसा कुछ दिखाई नहीं। हो सकता है कि हम पत्रकार हैं, हमें ना दिखा हो, तो इस पर पूरे बात करने के लिए आखिरकार किसानों के बारे में यह बजट क्या कहता है, उस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के प्रोफेसर विकास रावल। तो सर, पूरे बजट को देखने के बाद, पूरे बजट को भाषण पूरे बजट भाषण को सुनने के बाद किसानों के लिए कुछ भी नहीं दिखा। वो food producer organisation, e -nam जैसी बातें और पूरे किसानी का जो संकट चला आ रहा है उस पर कोई जिक्र नहीं हुआ। तो इसको मतलब कैसे, आपको क्या दिखा इसमें?
बजट जो था एकदम उसमें कुछ भी देखने को नहीं मिला। इनफैक्ट बजट का जो भाषण था उसमें एक खास बात जो देखने को मिली वो ये थी कि वित्त मंत्री ने वित्त पूरा भाषण दिया और उसमें कुछ भी जानकारी बजट के बारे में, उसमें क्या वो खर्चा करने वाले हैं, उनके पास आय के क्या साधन है, वो कहाँ से जो है वो खर्चा करने वाले हैं, उसके बारे में कोई भी जिक्र ही नहीं हुआ।
हम्म
लेकिन अगर आप बजट के जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको देखते हैं तो उसमें दो तीन बातें खेती को लेकर के देखने को मिलती हैं।
हम्म
पहली बात तो ये कि खेती के ऊपर जो सरकार का खर्चा होता है उसमें बिल्कुल भी बढ़ोतरी नहीं हुई है।
हम्म हम्म
मतलब, और बिल्कुल भी बढ़ोतरी नहीं होने का मतलब है कि अगर आप दामों को का हिसाब रखें तो असल में वो खर्चा कम हो गया है।
हम्म हम्म यानी कि महंगाई बढ़ रही है उससे खर्चा, हाँ,
उसका जो रियल जो वैल्यू है वो वो महंगाई का हिसाब आप लगाएंगे तो वो खर्चा जो है अगले साल में पिछले साल के मुकाबले कम होने वाला है।
हम्म कम हो गया है, हाँ,
ठीक है। और बजट का जो कुल खर्चा है उसमें जो हिस्सा कृषि का रहता था पिछले साल तक, इस बार जो है वो उससे कम होने वाला है।
हम्म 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 हम्म
इसमें दो बातें हैं जो बदली हैं।
हम्म
एक तो है पी एम किसान निधि।
हम्म
तो आ, सरकार ने कोई पचास हज़ार करोड़ रुपए पी एम किसान निधि में रखे हैं।
पचहत्तर हजार, हाँ, हम्म हम्म कर हम्म हम्म हम्म
तो पहले बीस हज़ार रखे थे, अब वो उसमें पचास हज़ार पचपन हज़ार की बढ़ोतरी हुई है, तो पचहत्तर हज़ार वो कुल हो जाता है ना। उसमें जो है तो बीस हज़ार पिछले साल था, इस बार पचहत्तर कर दिया तो पचपन हज़ार करोड़ की उसमें बढ़ोतरी हुई है।
हम्म बढ़ोतरी, हाँ,
अब ये समझने की बात है, जो पी एम किसान का पैसा है वो एक तरह से किसानों को तो जाएगा और अच्छी बात है, किसानों के हाथ में कुछ पैसा आएगा, वो जो है अपनी जो कृषि संकट है उस स्थिति में किसानों के हाथ में किसी भी रूप में पैसा जाए वो कहीं ना कहीं वो काम लगेगा।
हम्म हम्म
लेकिन ये समझने की ज़रूरत है कि ये पैसा एज पैसा परिवारों को दिया जाएगा, उनमें ज़्यादातर अगर मान लीजिए गरीब परिवार है तो वो उनके घर के जो खर्चे में उनको कमी पड़ती है वो कहीं ना कहीं वो छः हज़ार रुपया उसमें जो है लग जाने वाला है।
हम्म
वो खर्चा जो है खेती के काम में लगे, खेती से उसका विकास हो, उसका उसमें कुछ लेना देना नहीं है।
हम्म हम्म
तो आप ये कह सकते हैं कि किसानों के लिए गरीबी का निवारण करने के लिए आप उनको हर साल छः हज़ार रुपया देने वाले हैं, अच्छी बात है, लेकिन उससे कृषि का विकास होगा ऐसा स्कीम में कुछ भी नहीं है।
हम्म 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 बिल्कुल।
तो वो पैसा जो है वो मान लीजिए अगर सरकार उसको अच्छे से इम्प्लीमेंट कर भी पाती है, उसको इम्प्लीमेंट करने में बड़ी समस्याएं होने वाली हैं, क्योंकि हमारे जो लैंड रिकॉर्ड्स वो ठीक नहीं है, जो बटाईदार किसान है उनके पास तो पट्टा ही नहीं होता है, इस तरह की तमाम समस्याएं उसको इम्प्लीमेंट करने में है।
हम्म हम्म बिल्कुल।
पर उनको अगर हम साइड में भी रख दें तो उस पैसे से कृषि का विकास होने वाला ऐसा बिल्कुल नहीं है।
हम्म
तो एक बजट डॉक्यूमेंट्स में जो आपको जो गोलमाल देखने को मिलता है वो ये है कि वो पचहत्तर हज़ार करोड़ रुपया वो क्रॉप प्रोडक्शन के खाते में डाल दिया गया है, जबकि उसका क्रॉप प्रोडक्शन से कोई सीधा लेना देना है नहीं।
हम्म हम्म
वो पचहत्तर हज़ार करोड़ रुपया किसानों को के, के गरीबी की स्थिति में आप उनको सपोर्ट दे रहे हैं, अच्छी बात है, पर उससे कृषि का विकास होने वाला नहीं है।
हम्म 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 मिल हाँ, जिस तरह से उसका हम्म हम्म
जो खर्चा आप कृषि के विकास के लिए करते थे उसमें कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है।
हम्म
अच्छा, दो हज़ार करोड़ रुपए की बढ़ोतरी जो है वो आ, ये जो प्रोक्योरमेंट और मार्केट इंटरवेंशन स्कीम जो कहते हैं उसके लिए बढ़ाया गया है।
हम्म हम्म हम्म
अब ये दो हज़ार करोड़ रुपए पहली बात तो बहुत कम है।
हम्म
अगर हम ये देखें कि आज की तारीख में ज़्यादातर किसान सरकारी खरीद से लाभान्वित हो ही नहीं पाते हैं, तो सिर्फ दो हज़ार करोड़ बढ़ाने से तो ऐसा नहीं है कि आप सारे किसानों को की, की खरीद का ख्याल रख पाएंगे।
हम्म
दूसरा, सरकार ने जो है अलग विभिन्न तरीके से इसमें करना शुरू कर दिया इंटरवीन। वो सरकार डायरेक्ट खरीदी ना करके वो भावांतर भुगतान योजना और इस तरह की योजनाएं लगाने लगी है।
हम्म हम्म
तो वो दो हज़ार करोड़ रुपया सरकार किस तरह से खर्चा करने वाली है, उसमें कितना एक्चुअली प्रोक्योरमेंट खरीदी करने वाली है और कितना जो है इधर वो व्यापारियों के हाथ में लगने वाला है, वो भी अभी बोलना मुश्किल है।
हम्म
तो सरकार का ये जो देखने को आ रहा है कि पहला बजट मोदी की ये जो, जो दूसरी सरकार बनी है, इसके बाद पहला साल जिसमें भयंकर सूखा पड़ने के आसार हमें देखने को मिल रहे हैं, उसमें लगता नहीं है कि इस बजट ने कृषि संकट और ये सूखे के मद्देनज़र जो एलोकेशंस करने की ज़रूरत है उसका बिल्कुल भी वित्त मंत्री ने ख्याल रखा है।
हम्म हम्म ये जो चीज़ें दिखती हैं इसमें food farm producer organisation और e -nam जैसी जो बातें दिख रही हैं, जो उन्होंने अपने संकल्प पत्र में भी कहा था कि दस हज़ार खोलेंगे, और कृषि का जो पूरा ढांचा है वो ढांचा इतना जर्जर है, तो आपको लगता है कि ऐसी स्थितियों में क्या कृषक वहां पर अपना माल बेच करके पूरे बाजार से बार्गेनिंग कर पाएगा अच्छे तरीके से?
ये सोचने की ज़रूरत है कि ये जो है किस तरह से जो है जुमलेबाजी में बदल जाती हैं बातें।
हाँ।
पहली स्थिति तो ये हमें समझनी पड़ेगी कि आज भारत का ज़्यादातर किसान जो है वो बहुत ही थोड़ी थोड़ी ज़मीन पे खेती करता है और उसके पास साधन जो है चाहे धन की तरह रूप में हो चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर के रूप में हो, वो बहुत ही लिमिटेड होते हैं।
हम्म हम्म हम्म
एकदम गरीब आदिवासी किसान कहीं जो है थोड़ी बहुत खेती कर रहा है, उस स्थिति में जो है आप क्या कर सकते हैं? आप जो है सहकारिता को बढ़ावा दे सकते हैं, पर लेकिन सहकारिता को बढ़ावा आप नहीं दे रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
आप जो है ये farmer farm producer organisation के नाम पर जो है आप बेसिकली ये ऑफर कर रहे हैं कि जो बड़े किसान हैं, जो बड़े पूंजीपति किसान हैं, वो जो है हाई वैल्यू प्रोडक्शन करके, एक्सपोर्ट ओरिएंटेड प्रोडक्शन करके और किसी तरह से सुपरमार्केट से कॉन्ट्रैक्चुअल फार्मिंग कर करके वो उस तरह में फ़ायदा मुनाफा उठाएं और उससे जो है खेती का विकास हो।
product हम्म हम्म हम्म
तो खेती का विकास करने का जो आपका जो है उसमें इंजन आप डालना चाहते हैं वो सहकारिता करके और गरीब किसानों को बढ़ावा दे करके, सपोर्ट दे करके आप उसको उसका विकास करें। उसके बजाय आप जो है कोई थोड़ा बहुत जो इंजन ऑफ ग्रोथ देख रहे हैं वो वो पूंजीपति किसान जो जो है कहीं सुपरमार्केट से कॉन्ट्रैक्ट करके या कोई ऑनलाइन पोर्टल से कॉन्ट्रैक्ट करके या कोई एक्सपोर्ट ओरिएंटेड प्रोडक्शन करके वो प्रोडक्शन कर सके, उसको आप बढ़ावा देने के लिए थोड़ा बहुत एलोकेशन कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
पर वो एलोकेशन भी कोई बहुत ज़्यादा एलोकेशन किया ऐसा नहीं है, वो नाम मात्र का एक थोड़ा सा कुछ कर दिया गया।
हम्म हाँ, नाम है zero budget farming, लगता है जैसे कि फार्मिंग करेंगे और उसमें कुछ पैसा ही नहीं लगेगा, ऐसी बात कही जा रही है। जबकि बजट जबकि ये कहता कहा जाता है कि जैविक खाद का उपयोग किया जाएगा तब जाके जीरो बजट होती है। इसके लिए केवल ये पहले से भी चला आता रहा है कृषि परंपरागत योजना में, इसके लिए केवल तीन सौ पंचानवे करोड़ और केमिकल फर्टिलाइजर के लिए लगभग नौ हज़ार करोड़ से अधिक का लग अधिक।
अस्सी हज़ार अस्सी हज़ार।
हाँ, एक तो ये सारी बातें हैं और ऊपर से जो हमारे विकास का मॉडल है जो कहीं भी ऐसा नहीं दिखता कि zero budget farming जैसा दिखे, और पॉपुलेशन बढ़ता जा रहा है, फूड की रिक्वायरमेंट है, तो ये भी आपको लगता है कि जुमलेबाजी टाइप स्थिति है?
ये एक्चुअली एक मुझे लगता है काफ़ी दुखद है, और दुखद इसलिए है कि आप वित्त मंत्री अपनी बजट स्पीच में किसानों के लिए ज़ीरो बजट की बात करते हैं।
हम्म हम्म हम्म
कहीं ना कहीं उसका जो कॉन्ट्रडिक्शन है वो भी देखने की ज़रूरत है कि वित्त मंत्री की ये ऑडेसिटी कि बजट स्पीच में आप ज़ीरो बजट की बात किसानों के लिए करते हैं।
हम्म
किसानों को आप जो है कोई वित्तीय सहायता देने के बजाय, उसके लिए एलोकेशन करने के बजाय आप ज़ीरो बजट की बात करते हैं। अब ये ज़ीरो बजट लेकिन है क्या?
हम्म
ज़ीरो बजट से अर्थ जो है वो ये इस प्रकार की खेती जिसमें कोई भी बाज़ार से खरीद करके जो है इनपुट्स जो है वो ना लगाई जाएं।
हम्म ना लगाया जाए।
अब ये क्या संभव है? आपने पूरा जो हरित क्रांति का जो पीरियड था जिसमें भारत ने अपने अनाज के उत्पादन में स्वायत्तता प्राप्त की, उसमें सारा दारोमदार उस ग्रोथ का मॉडर्न इनपुट्स, चाहे वो अच्छे बीज हों, चाहे खाद हो, कीटनाशक दवाइयाँ हो, मशीनरी हो, ये सब प्रयोग करके किसान उत्पादन करते हैं, जिससे इस देश का पेट भरता है।
हम्म
अब आप कह रहे हैं zero budget farming कीजिए, zero budget farming कैसे होगी? क्या मशीन नहीं खरीदेंगे किसान? वो मशीन खरीदने के लिए डीजल नहीं चलाएंगे लगाएंगे किसान? क्या बैल लगा करके हल भी क्या घर में खुद किसान बड़ई बन करके बनाएगा और उसको चलाएगा? या बीज जो है, चलिए बीज अपना रखेंगे, उसमें उन्नत बीज बाहर से लाने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। तो आप क्या ज़ीरो बज, अगर आप ज़ीरो बजट करना चाहते हैं तो ज़ीरो बजट करने का तरीका क्या हो सकता है कि सरकार बीज का उत्पादन करे और किसानों को फ्री में दे, सरकार खाद का उत्पादन करे और किसानों को मुफ्त में दे। वो नहीं करेंगे। आप कह रहे हैं कि किसान बीज ही उन्नत बीज का प्रयोग ना करे, किसान उन्नत खाद का उपयोग ना करे और किसान जो है गोबर की खाद पर चलाए। अब अगर आप ये हिसाब लगाइए कि आज की तारीख में देश की खेती में जितना नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम खेती में लगता है, इतना उत्पादन हम कर रहे हैं, उसके लिए कहीं ना कहीं आप कुछ डालिएगा तभी तो कुछ उत्पादन होगा।
हम्म हम्म
तो आप उसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटैश डाल रहे हैं और उससे कुछ उत्पादन हो रहा है, ठीक है, उसमें इनएफिशिएंसी हो सकती है, थोड़ा बहुत आप कहीं उसमें इंप्रूव कर सकते हैं, पर मान लीजिए उतना नाइट्रोजन, फॉस्फेट, पोटैश अगर आपको गोबर की खाद से डालना पड़े तो पूरा ये देश जो है ये गोबर की गोबर में डूबता रह जाएगा।
हम्म हम्म
इतना गोबर का खाद आपके पास है नहीं, इतना गोबर का खाद आपके पास उत्पादन करने की कोई स्थिति नहीं है कि आप zero budget farming करके किसान अपने गोबर से उतना उत्पादन आपको करके दे देगा।
है है।
तो ये बातें सिर्फ हवा में हवाई बातें, इनकी कोई जो है ज़मीन पर उतर करके क्या स्थिति है किसान की उससे कोई लेना देना है नहीं।
इन पाँच सालों में हमने सुना एम एस पी के बारे में, किसान फसल योजना के बारे में, आय दोगुनी हो जाएगी, ये सारी बातें थी। लेकिन चुनाव जीतकर जब आए और पहला बजट बजट प्रस्तुत किया और इकोनॉमिक सर्वे ये कहता है कि इकहत्तर प्रतिशत फसलों को एम एस पी नहीं मिल पा रहा है, और इन सारी बातों पे एक शब्द तक नहीं कहा गया, तो मतलब क्या दिखता है ये?
नहीं, बिल्कुल देखिए, एक्चुअली आजकल इस समय खेती की स्थिति बहुत ही बदतर है। न केवल एम एस पी की कोई चर्चा यहाँ पर नहीं है, और एम एस पी की क्या दाम, किसान को दाम जो है मिले जिससे किसान को एक मिनिमम मुनाफा हो, जिससे कि उसकी जो है जीवन यापन वो कर सके, ऐसा हम अपनी खेती को में किसान को वो सुनिश्चित जब तक नहीं करेंगे तब तक किसान किस तरह से खेती करेगा।
हम्म
तो इसका तो कोई भी सोच आपको बजट में देखने को मिलता ही नहीं है।
हम्म हम्म
पर इसका एक दूसरा भी पहलू है, और मज़ेदार बात यह कि दोनों पहलुओं को सरकार, खासकर जब से ये एन डी ए सरकार आई है पिछले पाँच सालों में भी, ये दोनों पहलुओं को कभी भी सरकार ने एक साथ में रख करके देखा नहीं है।
हम्म
वो दो पहलू क्या है, एक उत्पादन है और एक खर्चा है।
हम्म हम्म
आपको अगर आय बढ़ानी है तो आपको उत्पादन और उत्पादकता की जो वैल्यू है उसको बढ़ाना पड़ेगा और खर्चों को कम करना पड़ेगा।
हम्म बिल्कुल।
तो खर्चों को कम करने का तरीका क्या है कि किसान को, जैसा मैं कह रहा था, बीज खाद वगैरह उचित दाम पर मिले।
हम्म। दम हम्म।
आप वो नहीं करते हैं, आप कहते हैं कि ज़ीरो बजट कर दीजिए।
हम्म।
अब ज़ीरो बजट कर देंगे तो आपकी आमदनी बढ़ेगी, अगर उत्पादन ही नहीं होगा तो कैसे आमदनी बढ़ेगी।
हम्म। हम्म।
तो आपके जो है खाद का जो है आज जो दाम है वो इतना ज़्यादा बढ़ गया।
हम्म।
डी ए पी का जो आज दाम है एकदम आसमान को छू रहा है। और क्यों छू रहा है?
हम्म।
क्योंकि सरकार की जो है फर्टिलाइज़र को लेकर के नीति इतनी अजीब है।
हम्म।
सरकार ने दो हज़ार दस में फर्टिलाइ फॉस्फेट और पोटैश फर्टिलाइज़र्स को डीकंट्रोल कर दिया।
हम्म।
मतलब खाद कंपनियां जितना चाहे किसान से दाम ले सकती हैं।
ले सकते हैं।
उसके साथ साथ छब्बीस हज़ार करोड़ सरकार फॉस्फेट और पोटैश के लिए एन बी एस सब्सिडी देती है।
हम्म।
छब्बीस हज़ार करोड़ सब्सिडी खाद कंपनियों को जाती है, जबकि खाद्य कंपनियां इस बात के लिए बिल्कुल भी बाध्य नहीं है कि वो सब्सिडी वो किसानों को दे। किसानों को वो पूरे दाम पर खाद बेचती हैं और उनको छब्बीस हज़ार करोड़ उसमें सब्सिडी और मिलती है।
हम्म।
तो क्यों सरकार ऐसा कुछ नहीं करती कि जिससे वो जो छब्बीस हज़ार करोड़ सरकार फर्टिलाइज़र सब ये एन बी एस पर फॉस्फेट और पोटैश फर्टिलाइज़र पर खर्चा कर रही है, उसका मुनाफा कहीं ना कहीं किसान को मिले।
हम्म।
तो ये कुछ मूल बातें हैं जो कृषि का जो क्षेत्र है उसमें किसानों के लिए सबसे ज़्यादा जिनका असर जो है आज किसान पर पड़ रहा है।
हम्म। हम्म।
उसके ऊपर तो वित्त मंत्री ने कुछ भी नहीं कहा, उन्होंने बस अपना ज़ीरो बजट की बात कर दिया और उन्होंने जो है दो चार जुमला छोड़ दिया और वो बात खत्म हो गई।
अब दिखा ही नहीं वो पांच, हाँ
वो कुछ नहीं, उन्होंने कोई आंकड़े नहीं बताए, कुछ नहीं बताया कि किसान की जो बदहाल स्थिति है इस समय, जो सूखा पड़ा हुआ है, उसके लिए सरकार की क्या सोच है, वो इस साल में क्या करने वाले हैं, इसके बारे में कुछ नहीं पता है।
कुछ। हम्म। वो पांच ट्रिलियन अर्थव्यवस्था की बात करते हैं और देख रहे हैं कि हम कृषि का विकास दर हमेशा कम होते जा रहा है, लोग पैदावार भी अब कम करना चाह रहे हैं, वो अलग हट रहे हैं। तो ऐसे में क्या लगता है कि उस पांच ट्रिलियन अर्थव्यवस्था में कृषि नाम की चीज को पूरी तरीके से इनकार कर दिया गया है?
वो पाँच ट्रिलियन की जो अर्थव्यवस्था उसमें किसान कहीं है नहीं, उन, उनके जो परिप्रेक्ष्य है, उनका जो दृष्टि है उसमें किसान कहीं है नहीं।
है नहीं। हम्म। हम्म।
उनका जो परिप्रेक्ष्य है उसमें अंबानी है, अडानी है और जो बड़े बड़े पूंजीपति वो हैं, और बाकी जो जनता है वो उनकी मजदूरी करे, उसके लिए वही उनका परिप्रेक्ष्य है।
हम्म। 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 आपसे अंतिम सवाल कि सूखे की स्थिति बदहाली, मानसून में मानसून की वजह कमी की वजह से पानी कम होना, भारत की ऐसी स्थिति किसानी को लेकर के, बजट का ऐसा रवैया और पूरी दुनिया में जलवायु परिवर्तन को लेकर जो सारी चीज़ें चल रही हैं, ये सारे चक्र हैं, लेकिन फिर भी लोग कहते हैं कि भारत एक कृषि प्रधान देश है।
और पूरी लोग यहाँ तक कह देते हैं कि पूंजी पूंजीवाद का सिस्टम खत्म होते जा रहा है, और ये पूरी सिस्टम है और अर्थ और एक ऐसी सरकार है जो थम्पिंग मेजोरिटी के साथ आती है। तो क्या कभी ऐसा नहीं होगा कि एक सरकार उस दृष्टि से सोचे जो सारी चीज़ों को लेकर चल पाए, कृषि का विकास हो और उस तरह से विकास हो जहाँ पे जलवायु परिवर्तन से हम टैकल कर पाएँ और एक पूरी दुनिया के लिए मॉडल मॉडल खड़ा कर पाएँ? ऐसा बिल्कुल सरकारों का रवैया नहीं दिखता।
नहीं, देखिए, कृषि का विकास जो है वो कृषि के विकास के लिए ही ज़रूरी नहीं है, कृषि का विकास गैर कृषि क्षेत्रों के विकास के लिए भी ज़रूरी है।
हम्म हम्म बिल्कुल।
अगर कृषि खेती का उत्पादन नहीं होगा तो आपका सारे जो जनता जो गैर खेती के कामों में जुड़ी है वो भी क्या खाएगी। हाँ, तो ऐसा नहीं है कि आप खेती को अगर छोड़ देंगे, खेती का विकास नहीं होगा तो आपका जो जी डी पी है वो सर्विस सेक्टर से जो है या मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से अपने आप बढ़ जाएगा।
हम्म हम्म हम्म
जब तक खेती में उत्पादन नहीं होगा, किसान के पास परचेजिंग पावर नहीं होगा, तब तक आपके बाकी क्षेत्रों में भी विकास नहीं हो सकता है।
हम्म
और इसके साथ में मैं एक बात और कहना चाहूँगा, वो ये कि आपने सूखे की बात की।
हम्म हम्म हम्म
सूखा के समय पर सबसे ज़्यादा समस्या जो आपको होने वाली है वो क्रॉप फेलियर्स की होने वाली है।
हम्म हम्म
फसलें जो हैं वो नष्ट हो जाती हैं सूखे के चलते। उस स्थिति में सरकार को कोई ना कोई एक प्लान होना चाहिए कि किसानों को किस तरह से वो मदद पहुंचाने वाली है, जिसका इस बजट में आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलता है।
हम्म
जो सरकार ने पीछे क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम्स के साथ किया है वो जो है एक बोनांजा इंश्योरेंस कंपनीज के लिए खड़ा कर दिया गया है। एक बड़ा अमाउंट जो है बजट में होता है जो इंश्योरेंस कंपनीज को जाता है, जिसका कोई भी फ़ायदा किसान को नहीं मिलता है।
हम्म
जिन सालों में बरसात ठीक ठाक हो जाती है उसमें ये किसान को चुभता नहीं है। सरकार जो है बहुत बड़ा पैसा किस बीमा कंपनियों को दे रही है, वो दे रही है, पर किसान जो है अगर ठीक ठाक बरसात हो गई तो अपना खेती कर रहा है।
हम्म हम्म हम्म
जिस साल में बरसात ठीक नहीं है उस साल में आपको अपना इंश्योरेंस सिस्टम दुरुस्त करने की ज़रूरत थी, आपको किसानों को मुआवजा आप कैसे देने वाले हैं उसको दुरुस्त करने की ज़रूरत थी, वो आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलता है।
हम्म हम्म हम्म
तो ये जो आ, मैं कहूँगा कि खेती की तरफ और किसानों की तरफ एक उपेक्षा जो है आपको इस बजट में देखने को मिलती है।
हम्म
और वो मुझे लगता है खेती के तरफ इस बजट का जो रवैया है, मैं कहूँगा उपेक्षा का रवैया जो है वो उसको दिखाता है।
शुक्रिया विकास जी हमसे इस पे बात करने के लिए। चुनाव के पहले का बजट देखिए, किसान दिखेंगे। चुनाव के बाद का बजट देखिए, किसान गायब हैं। यही है आज का राज्य और आज का कल्याणकारी राज्य। सोचिएगा। शुक्रिया, आप देखते रहिए NewsClick.